AstroMitra Shashi Ranjan में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग फरवरी 2024 मेष राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, इसी की आज हम लोग चर्चा करेंगे। यह राशि आपके चंद्र राशि पर आधारित है और जिसकी भी राशि मेष है, ये वीडियो उनके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। अब फरवरी के महीने में ग्रहों का गोचर इस प्रकार है। गुरु आपके लगन से गोचर कर रहे हैं, राहु आपके द्वादश भाव से गोचर कर रहे हैं, केतु आपके षष्ठम भाव से गोचर कर रहे हैं, शनि आपको आपके एकादश भाव से गोचर कर रहे हैं, सूर्य और बुध आपके दसम भाव से गोचर कर रहे हैं, मंगल और शुक्र आपके नवम भाव से गोचर कर रहे हैं। फरवरी के महीने में आपके स्वास्थ्य, आपकी संतान, आपकी शिक्षा, आपका प्रेम प्यार, आपका वैवाहिक जीवन, आपका भाग्य, आपका कैरियर, कर्म, आपका लाभ, भरे बड़े भाई बहनों के साथ क्या रिश्ते रहेंगे, आपकी इच्छा की पूर्ति होगी कि नहीं, धन का आगमन कैसा होगा, माता का स्वास्थ्य कैसा रहेगा, माता के सुख, भूमि, वाहन, इन सारे बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले अगर स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य आपके लगन से देखा जाता है और लगन के जो स्वामी मंगल हैं वह आपके नवम भाव, भाग्य भाव से गोचर कर रहे हैं, त्रिकोण भाव से गोचर कर रहे हैं। 6 फरवरी को वे केंद्र में आ जाएंगे, दसम भाव से गोचर करेंगे। दोनों ही स्थिति में नवम भाव में या दसम भाव में मंगल रहेंगे तो आपका स्वास्थ्य फरवरी के महीने में बहुत अच्छा रहेगा। जनवरी में भी आपकी स्वास्थ्य अच्छा होगी, क्यों कि मंगल आपके नवम भाव से गोचर कर रहे हैं, त्रिकोण भाव से गोचर कर रहे हैं। जब 6 फरवरी को दसम भाव से गोचर करें, करेंगे और उनकी उच्च के हो जाएंगे, मकर राशि में मंगल उच्च के होते हैं और उनकी चौथी दृष्टि आपके लगन पर पड़ रही है, तो आपका इम्यूनिटी सिस्टम बहुत स्ट्रांग रहेगा, आपकी शरीर स्वस्थ रहेगी।
आपको किसी तरह की कोई परेशानी शारीरिक रूप से नहीं होने जा रही है February के महीने में। अगर संतान की बात करें तो संतान आपके पंचम भाव से देखा जाता है और पंचम भाव के स्वामी सूर्य आपके चौदह February तक दसम भाव से गोचर कर रहे हैं और उसके बाद वो एकादश भाव से गोचर करने लगेंगे। जब एकादश भाव में आएंगे चौदह February को तो उनकी सातवीं दृष्टि आपके पंचम भाव पर पड़ेगी, आपके संतान भाव पर पड़ेगी, तो आपके संतान से सुख भी प्राप्त होगा। संतान को लेकर किसी तरह की कोई चिंता अगर थी तो चौदह February के बाद आपको उसमें निजात मिलेगी, सुखद मिलेगी समाचार, अच्छा मन अनुभव महसूस करेंगे। जो विद्यार्थी वर्ग हैं, जो शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, उनका भी पंचम भाव से ही देखा जाता है। उनकी पढ़ाई अभी अच्छी चल रही होगी, लेकिन चौदह February के बाद उनकी पढ़ाई और अच्छी चलेगी और अगर कोई प्रतियोगिता परीक्षा है तो उसमें सफलता मिलने की पूरी संभावना है, या कहीं उच्च एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनके लिए भी यह अच्छा समय है। अगर प्रेम प्यार की बात करें तो प्रेम प्यार भी पंचम भाव से देखा जाता है और पंचम भाव के स्वामी सूर्य चौदह February तक आपके दसम भाव से गोचर कर रहे हैं और छह February को मंगल आ जाएंगे। सूर्य और मंगल की युति आपके प्रेम प्यार में एक नया मोड़ देगा, नई उछाल आएगी, दोनों के बीच आपस में सामंजस्य काफ़ी अच्छा रहेगा, आपस में ट्विनिंग अच्छी रहेगी, अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी और आप सुखद महसूस करेंगे। अगर वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन आपके सप्तम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी शुक्र आपके नवम भाव से गोचर कर रहे हैं और नवम भाव से गोचर कर रहे हैं और 12 February को वो केंद्र में दसम भाव से गोचर करेंगे, तो वैवाहिक जीवन भी आपके लिए अच्छा रहेगा। क्यों कि शुक्र केंद्र में आ जाएंगे और अभी त्रिकोण में चल रहे हैं, तो वैवाहिक जीवन आपका अच्छा चल भी रहा होगा और February के महीने में अच्छा चलेगा भी। अगर भाग्य की बात करें, पिता के सुख की बात करें, धर्म की बात करें तो नवम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी गुरु पूरे महीने आपके लगन से गोचर कर रहे हैं और उनकी नौवीं दृष्टि भी भाग्य पर पड़ रही है, तो भाग्य का पूरा साथ आपको मिलने जा रहा है February के महीने में।
आप पिता का भी सुख प्राप्त होगा और धार्मिक कार्यों में भी रुचि आपकी बढ़ेगी। कोई मांगलिक कार्य भी आप कर सकते हैं, कहीं तीर्थाटन वगैरह भी आप जा सकते हैं। अगर कर्म की बात करें तो कैरियर की बात करें तो वह दसम भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी शनिदेव अपने ही मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि से एकादश भाव से गोचर कर रहे हैं और एकादश भाव के शनि बहुत अच्छा माना जाता है। तो कर्म के क्षेत्र में भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। अगर आप कर्म कर रहे हैं, आपका बॉस आपसे काफ़ी खुश होंगे, आपके वर्क प्लेस पर आप अच्छा महसूस कर रहे होंगे, आपको शांति मिल रही होगी और आप सुकून महसूस कर रहे होंगे और आप पूरे February के महीने में किसी तरह की कोई तकलीफ आपको होने नहीं जा रही है। अगर व्यापार कर रहे हैं तो व्यापार भी आपका February के महीने में बहुत अच्छा चलेगा, क्योंकि शुक्र और बुध की युति आपके दसम भाव में 12 तारीख से बन जाएगी तो लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है। व्यापार में भी आपको काफ़ी चलेगी, लाभ काफ़ी होने जा रहा है। अगर धन की बात करें तो धन आपके द्वितीय स्थान से देखा जाता है और द्वितीय स्थान के स्वामी शुक्र आपके भाग्य भाव से गोचर कर रहे हैं तो धन का आगमन भी होगा और धन का आगमन भी होगा और आपका लाभ भी होगा, बचत भी होगी। तो लेकिन राहु आपके द्वादश भाव में बैठे हुए हैं तो दूर दराज कहीं आप कहीं भी लॉन्ग ट्रेवल करेंगे तो थोड़ी बहुत हल्की परेशानी आपको हो सकती है। अगर माता की सुख की बात करें तो चतुर्थ भाव से देखा जाता है, जिसके स्वामी चंद्रमा हर सवा दो दिन में आपके राशि परिवर्तन करते हैं। तो माता के स्वास्थ्य का थोड़ा ख्याल करें, क्योंकि कभी अच्छे रहेंगे, कभी कुछ दिन अच्छे रहे होगा तो कभी खराब हो जाएगा। माता के विचार से आपके विचार में भिन्नता होगी, क्योंकि चंद्रमा मन का कारक है और आपके स्वामी मंगल हैं। मंगल अग्नि तत्व की राशि है और चंद्रमा आपके शीतल है, तो दोनों के बीच थोड़ी सी विचारों में मतभेद हो सकते हैं। February के महीने में मिला जुला बहुत ही अच्छा आपका रहने वाला है। जो भी थोड़ी बहुत परेशानी है तो आप हनुमान जी की पूजा करें और सुंदरकांड का पाठ करें। न तो आपके ऊपर कोई सरस्वती है और न तो शनि की अढ़ैया है, न तो राहु की कोई आपके, राहु केतु की कोई आपके दृष्टि है। तो February के महीने में बहुत अच्छा होने जा रहा है। इसी के साथ मैं अपने वक्तव्य पर विराम लगाता हूँ।
कृपया आप लोगों से अनुरोध है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि जो भी आगे वीडियो बने उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित ले सकें। पिछले कुछ एक दो महीने से मैं वीडियो नहीं बना रहा था, उसकी कुछ पर्सनल रीजन थे, उसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। धन्यवाद।